जय श्री कृष्णा सभी को। तो आज हम लोग pyq series का, pyq series का नेक्स्ट चैप्टर लेकर आए हैं, चैप्टर नंबर 4। और इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे work power energy and collision से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस लास्ट 3 इयर्स में, मतलब twenty two, twenty twenty, two thousand nineteen, two thousand eighteen, सारे क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। इस क्वेश्चन के थ्रू हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग इस क्वेश्चंस के थ्रू सर हर एक चैप्टर को क्या करेंगे, रिविजन, एक ब्रीफ रिवीजन करेंगे। और हम लोगों को साथ ही साथ ये पता चलेगा कि जो नीट का पैटर्न है रिसेंट ईयर्स में वो क्या है, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, किस पैटर्न का क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किस लेवल ऑफ टफनेस क्या है, इजी है, हार्ड है। तो डेफिनेटली यदि आप इस सीरीज को पूरे का पूरा कंप्लीट सीरीज हम लोग इसमें लॉन्च करने वाले हैं, मतलब अभी हम लोग 3 सीरीज कंप्लीट कर चुके हैं, motion, motion and straight line, और उस, इससे पहले हम लोग देखे थे फोर्सेस, लॉज ऑफ मोशन देखे थे। मतलब इससे पहले बेसिकली हम लोग 3 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और ये अपना फोर्थ है। और इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे work power energy and collision से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आए हैं लास्ट 3 इयर्स में, इन क्वेश्चन के थ्रू आपका एक ब्रीफ रिवीजन भी होगा और साथ ही साथ ये आइडिया भी लगेगा कि किस लेवल के क्वेश्चन, किस पैटर्न के क्वेश्चन, ए, नीट के एग्जाम में रिसेंट ईयर्स में आ रहे हैं। तो ठीक है, आइए देखते हैं ये क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन अपना work power energy and collision से रिलेटेड जो फर्स्ट क्वेश्चन था ये क्या है, ये आपका आया था 2019 में, 2019 का ये क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखते हैं इसमें क्या है। 19, ठीक है, देखो इसमें क्या बोला है, फोर्स दिया हुआ है twe-, twenty plus ten Y, force का एक्सप्रेशन दिया हुआ है ट्वेंटी प्लस टेन वाई, ठीक है, और उन्हें पार्टिकल, किसी पार्टिकल पे ये फोर्स लग रहा है, वेरिएबल फोर्स है। कैसा फोर्स है? वेरिएबल फोर्स है जो किसी पार्टिकल पे लग रहा है, वाई डायरेक्शन में लग रहा है। कौन सा डायरेक्शन में लग रहा है? वाई डायरेक्शन में, जहां फोर्स न्यूटन में है और वाई किसमें है? मीटर में है। Force is in newton and Y is in metre. तो what we have to do, we have to calculate the work done by this force. We have to find the value of work done by this force to move that particle from y is equal to 0 to y is equal to 1. It means that we have to find the value of work in taking a, in taking that particle from y is equal to 0 to y is equal to 1 meter. That means इसका मतलब क्या हुआ कि उस पार्टिकल पे जब इतना फोर्स लग रहा है 20 plus ten y, तो कितना वर्क डन होगा जब उस पार्टिकल को हम लोग y is equal to 0 से y is equal to 1 तक ले जा रहे हैं। तो जैसे कि देखो यहाँ पर फोर्स का एक्सप्रेशन क्या दिया हुआ है, ट्वेंटी प्लस टेन वाई, मतलब ये जो फोर्स है वाई के फंक्शन है, मतलब वाई पे वेरिएबल फोर्स बोल सकते हैं कि यदि y is equal to zero रखेंगे तो फोर्स कुछ और आएगा, y is equal to one रखेंगे तो फोर्स कुछ और आएगा, y is equal to two की बात करेंगे तो वहाँ पे फोर्स कुछ और आएगा, y is equal to three रखेंगे, मतलब फोर्स वेरिएबल है, फोर्स वेरिएबल है। तो जैसे ही work power energy में फोर्स वेरिएबल आ जाता है तो वहाँ पे जब हम लोग वर्क की बात करते हैं तो वहाँ पर हम लोग इंटीग्रेशन यूज़ करते हैं। जैसे फोर्स किसके अलोंग वेरी कर रहा है, y के अलोंग, तो हम लोग फोर्स का इंटीग्रेट किसके अलोंग करते हैं, y के अलोंग। और y का लिमिट कहाँ से कहाँ तक दिया हुआ है, जीरो से वन, तो लिमिट में हम लोग क्या रख देंगे, जीरो से वन। तो इसको सोल्व कर लो, फोर्स की वैल्यू कितना है बताना, ट्वेंटी प्लस टेन वाई, इसी को इंटीग्रेट करना है किसके रेस्पेक्ट में, डी वाई। अब डी वाई कहाँ से आ गया सर, डी वाई इसलिए आया क्योंकि फोर्स वेरिएबल किसके मतलब किस सेंस में वेरी कर रहा है, वाई के करस्पॉन्डिंग वेरी कर रहा है, तो इंटीग्रेशन भी वाई के करस्पॉन्डिंग ही होगा और लिमिट भी वाई के अलोंग ही होना चाहिए, और एग्जैक्टली है भी, मतलब y is equal to lower limit zero और अपर लिमिट वन। चलो अब देखो ट्वेंटी है तो ट्वेंटी का इंटीग्रेशन अगर डी वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो कांस्टेंट नंबर है, और कांस्टेंट नंबर का इंटीग्रेशन क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाता है, ट्वेंटी इंटू वाई हो जाएगा, क्या होगा इसका, ट्वेंटी वाई, और इसका टेन वाई का जब इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन वाई, टेन तो कांस्टेंट वैसे ही रह जाएगा, और वाई का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन टू। अब इसमें हम लोग क्या रखेंगे, लिमिट, लिमिट में क्या रखेंगे, लोअर लिमिट जीरो और upper limit one, lower limit zero और अपर लिमिट वन। तो देखो इसमें अपर लिमिट वन रखेंगे तो ये ट्वेंटी बनेगा माइनस, अब जैसे ही जीरो रखेंगे तो ये तो जीरो बन जाएगा, तो उसको छोड़ दो, जीरो माइनस जीरो वही बचेगा, ठीक है। अब देखो ten y square, y square मतलब वाई की जगह पर क्या रखेंगे, वन, तो वन का स्क्वायर क्या होगा, वन ही होगा, अपॉन टू, माइनस करके जीरो देने से कोई मतलब फायदा नहीं है, मतलब यही बचेगा रिमेनिंग। और इसको यदि मैं लिखूं तो क्या लिख सकता हूँ बताओ, ट्वेंटी प्लस फाइव, ये क्या बच रहा है, ट्वेंटी फाइव जूल बच रहा है, क्या बच रहा है, मतलब ट्वेंटी फाइव जूल। मतलब यहाँ पे जो हम लोग वर्क की जो वैल्यू कैलकुलेट किया क्या आया, ट्वेंटी फाइव जूल आया। देखो एक सेकंड, थोड़ा सा इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम होता होगा, जैसे देखो हम लोग x dx, तो x का इंटीग्रेशन करते हैं तो क्या आता था, x की power n plus one upon n plus one, मतलब x की पावर वन है तो one plus one upon one plus one, मतलब एक्स स्क्वायर बाई टू। वही चीज़ मैंने किया कि जब टेन वाई का इंटीग्रेशन क्या है, टेन तो कांस्टेंट था तो वो तो बाहर आ जाएगा, और वाई का वाई स्क्वायर बाई टू, और ट्वेंटी था तो ट्वेंटी कांस्टेंट का इंटीग्रेशन ट्वेंटी वाई हो जाएगा, और लिमिट हम लोग रख दिए जीरो से वन बोला था, तो वहाँ से वर्क डन की वैल्यू कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव जूल। तो अपना देखो ऑप्शन कौन सा है, बी ऑप्शन सही है। सो फाइनली इससे हम लोग क्या कंक्लूड किए, इससे हम लोग यही कंक्लूड किए कि जो वर्क डन की जो वैल्यू आएगी वो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव जूल आएगा। कितना जूल आएगा, ट्वेंटी फाइव जूल आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर वर्क अलग अलग तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, थोड़ा सा मैं रिवीजन करवा दे रहा हूँ। फोर्स कांस्टेंट हो तो एफ डॉट डी एस कर देते हैं, वेक्टर फॉर्म में हो तो F dot D S vector कर देते हैं, ठीक है। अगर फोर्स वेरिएबल हो तो इंटीग्रेशन का टेक्निक यूज करते हैं, जैसे हम लोग ये किए हैं। और, और, और यदि ग्राफिकल एनालिसिस से वर्क कैलकुलेट करना हो, ग्राफिकल एनालिसिस से वर्क कैलकुलेट करना हो, तो जब कभी भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ दिया हो तो उसका हम लोग एरिया कैलकुलेट कर देंगे। डेट मीन्स वो क्वांटिटी क्या दे रहा है, वर्क दे रहा है। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का जब कभी भी ग्राफ हो और उसका एरिया यदि हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो वह वर्क डन देता है। क्या देता है, वर्क डन। यही तीन पॉसिबिलिटी है वर्क कैलकुलेट करने का, इसके अलावा और कुछ नहीं है, ठीक है, work power energy के सेंस में, ठीक है। तो ये फटाफट से नोट कर लो, ये अपना फोर्थ चैप्टर का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तब तक प्रॉपर इसको नोट्स बनाना है, अच्छे से रिवीजन करना है, तो ठीक है बनाओ इसको नोट्स अच्छे से।
तो ये है अपना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर टू है, ठीक है। ये आया था आपका एग्जाम neet 2020, मतलब पिछले साल आया था, ठीक है। तो इसमें क्या बोला गया है कि जैसे देखो, two particle of mass 5 kg and 10 kg respectively are attached to two ends of the rigid rod of length 1 meter of negligible mass। मतलब देखो ये जो है, ये एक मान लो कि एक रॉड से दोनों मास क्या है, कनेक्टेड है। एक सिंपल एक रॉड से दोनों मासेस कनेक्टेड है, और ये जो रॉड की जो लेंथ है 1 मीटर है। कितना मीटर है, 1 मीटर। और 1 मीटर का मतलब क्या है, वो 100 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर में आंसर है तो हम लोग इन टर्म्स ऑफ सेंटीमीटर में ही बात करेंगे, मतलब ये कितना है, 100 सेंटीमीटर है, ठीक है, ओके। चलो अब यदि हम लोग इसमें बोला है कि the centre of mass of the system from the 5 KG particle, जो 5 केजी पार्टिकल है उससे कितना डिस्टेंस पे सेंटर ऑफ मास इन दोनों को कंबाइन होकर मिलेगा, ठीक है। तो देखो मैंने टोटल ये जो मास ए बॉडी है और ये बी बॉडी है, तो सबको मैंने मान लिया कि वो ऑब्जेक्ट है एक्स के अलोंग है ताकि इजी पड़ जाए। मैंने एक को यहाँ मान लिया और एक को यहाँ मान लिया और रॉड का लेंथ 1 मीटर मान लिया, 100 सेंटीमीटर, समझ में आया, मतलब एक्स के अलोंग मान लिया तो सेंटर ऑफ मास भी एक्स के अलोंग ही होगा। तो सेंटर ऑफ मास का आपका फॉर्मूला आपको पता होगा, एक्स सेंटर ऑफ मास हम लोग कैसे निकालते थे, M one into X one plus M two into X two, अब जितना भी मास हो सब ऐड होते चला जाता था, और नीचे में हम लोग क्या करते थे, M one plus M two. यह सेंटर ऑफ मास एक्स के अलोंग होगा। अगर वाई के अलोंग होता तो क्या लिखते हैं, M one Y one plus M two Y two plus M three Y three upon M one plus M two, जितना मास होता सबको ऐड कर देते, लेकिन यहाँ पर एक्स के अलोंग है तो मैं केवल एक्स वाला ही एनालाइज किया और उसी को करस्पॉन्डिंग कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो एम वन की वैल्यू कितना है, 5, और वो कहाँ पे है, ये ओरिजिन पे मान लो, ये ओरिजिन पे ही है, ये कहाँ पे है, ओरिजिन पे ही है, और ये कहाँ पे है, यहाँ से हंड्रेड कॉमा जीरो, ठीक है। तो ये तो ओरिजिन पे है, मतलब इसका कितना पे है, जीरो पे है। और एम टू का मास कितना है, देखो टेन के जी। एम टू का मास कितना है, टेन के जी। एम टू का मास कितना दिया हुआ है, टेन के जी दिया हुआ है। तो एम टू का मास टेन के जी दिया हुआ है और उसमें हम लोग एक्स टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो बताना कितना होगा, एक्स टू कितना है उसमें, अगर यहाँ से उसका डिस्टेंस देखेंगे तो टेन हो जाएगा, सॉरी हंड्रेड हो जाएगा सेंटीमीटर के टर्म्स में बात करेंगे तो, ठीक है। और एम वन की वैल्यू कितना है, एम वन की वैल्यू आपका फाइव है और एम टू की वैल्यू कितना है, टेन। तो यहाँ से यदि इसको हम लोग लिखेंगे तो ये क्या आ जाएगा, one thousand upon fifty, one thousand upon fifteen यही आएगा। और इसको यदि हम लोग सोल्व करेंगे तो ये अप्रॉक्स में सिक्सटी सेवन के आसपास आएगा। क्या आएगा, सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम लोगों का जो इस ऑब्जेक्ट का X coordinate of centre of mass आएगा, कहाँ पे आएगा, अप्रॉक्स इस मास से कितना दूरी पे आएगा, सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर पे आएगा। तो यदि मैं ऑप्शन को देखूं तो कौन सा ऑप्शन सही है, तो यहाँ से हम लोग जैसे ही देखेंगे तो ऑप्शन मेरा बी निकल कर सामने आ रहा है, और यहाँ पर देखेंगे तो B is the correct answer. तो बस यहाँ से हम लोग यही एनालाइज कर रहे हैं कि जो एग्जाम है बेसिकली आपको फॉर्मूलेज याद होने चाहिए, बेसिक कंसेप्ट हर एक चैप्टर का याद होना चाहिए, उसके बाद आप हर क्वेश्चन कर ले जाओगे, ठीक है। और डेफिनेटली इस सीरीज को अच्छे से एंजॉय करना, और आप क्या करना, प्रॉपर एक कॉपी बनाना, नोट्स बनाना, प्रॉपर उसमें क्वेश्चन सहित प्रॉपर ऑप्शन लिखना है, प्रॉपर सॉल्यूशन लिखना है। तो उसके बाद डेफिनेटली जब एग्जाम होगा तो आपको बेनिफिट मिलेगा, आप कहीं दूसरों से बहुत ज़्यादा आगे, बहुत आगे रहोगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। इसी चैप्टर का ये सेकंड क्वेश्चन था। अब हम लोग अपना थर्ड क्वेश्चन है work power energy and collision का, ये क्वेश्चन नंबर थर्ड है।
अपना थर्ड क्वेश्चन देख रहे हैं।
बेसिकली ये क्वेश्चन जो है कोलिजन से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है, कोलिजन से रिलेटेड। तो इसमें पूछा गया है, देखो कोई बॉडी है जिसका मास कितना है, फोर एम है, कोई बॉडी है जिसका मास कितना है, फोर एम है, वह यू स्पीड से क्या किया, एक दूसरे बॉडी जिसका मास टू एम है उससे वो कोलाइड किया। कोई बॉडी जिसकी मास फोर एम है उसकी स्पीड you है और वह दूसरे बॉडी से कोलाइड किया जिसका मास कितना है, टू एम है, जो कहाँ पर रखा गया, एट रेस्ट, ठीक है। और जो कोलिजन हुआ है वो बेसिकली क्या है, हेड ऑन कोलिजन हुआ है और इलास्टिक कोलिजन हुआ है। कैसा कोलिजन हुआ है, हेड ऑन कोलिजन और elastic collision, head on collision और इलास्टिक। उसके बाद उन्होंने बोला है कि जो आफ्टर कोलिजन, कोलिजन के बाद after collision the fraction of energy lost by the colliding body A, मतलब कितना एनर्जी लॉस होगा कोलिजन के बाद, how much amount of energy is lost, ठीक है। तो आइए देखते हैं कोलिजन के बाद कितना एनर्जी लॉस होगा। तो देखो सबसे पहले यहाँ पर बात कर रहे हैं फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी की बात करें, किसके एनर्जी की बात क्या है, फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी। तो फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी का मतलब क्या हुआ, change in energy upon original energy.
फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी की बात करें तो उसका मतलब क्या हुआ, change in energy upon original energy. तो वही मैंने लिखा delta kinetic energy upon kinetic energy. और यदि इसी एक्सप्रेशन को पूरा अगर सोल्व करेंगे तो ये आ रहा था four M one M two upon M one plus M two का होल स्क्वायर। इस एक्सप्रेशन को आप डायरेक्टली याद भी रख सकते हो, इस एक्सप्रेशन को आप डायरेक्टली याद भी रख सकते हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सिंपल क्या हम लोग करेंगे, वैल्यू को पुट कर दो। देखो फोर एम वन की वैल्यू कितना है बताना, एम वन की वैल्यू मेरे अकॉर्डिंग फोर एम है, कितना है फोर एम। एम टू की वैल्यू टू एम है, एम टू की वैल्यू कितना है टू एम है, ठीक है। और एम वन की वैल्यू कितना है फोर एम और एम टू की वैल्यू टू एम और इसका होल स्क्वायर है, मतलब क्या है सिक्सटीन टू मतलब थर्टी टू एम स्क्वायर है। और यहाँ पे क्या बन रहा है सिक्स, सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स एम स्क्वायर, ठीक है। और यदि मैं इसको फोर के टेबल से यदि काउंट, ये तो ऐसे ही चला जाएगा, तो फोर एट जा थर्टी टू और फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, मतलब इसका जो आंसर आएगा क्या आएगा एट बाई नाइन आएगा। इसका जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, तो इसका सोल्यूशन में बस इतना ही लिखना है। उन्होंने बात किया था कि चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, मतलब कितना एनर्जी, फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी का बात किया था। तो फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी का मतलब क्या, change in kinetic energy upon initial energy. तो चेंज इन एनर्जी क्या हो गया और काइनेटिक एनर्जी, दोनों को रेशियो लेंगे तो यही बचेगा बस। उसके बाद पूरा वैल्यू दिया हुआ था, हम लोग वैल्यू को जैसे ही इसमें पुट किए और मेरा आंसर क्या आ गया एट बाई नाइन। और एट बाई नाइन आने का मतलब मेरा कौन सा ऑप्शन सही है, देख सकते हो फोर्थ ऑप्शन इसमें बिल्कुल दिया हुआ है। और अपना आंसर ये कब आया था, नीट नाइनटीन में आया था शायद, दो पेपर था, दो पेपर था और एक सितंबर में भी हुआ था, तो शायद सितंबर वाला पेपर का है, मतलब नाइनटीन का ही है ये लगभग, ठीक है। तो ये बेसिकली देख सकते हो कितना कितना सिंपल सिंपल फॉर्मूलेज बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप लोगों को बिल्कुल एक टफेस्ट लेवल तक नहीं जाना है, आपको बेसिक सिंपल फॉर्मूलेज वाले क्वेश्चन फॉर्मूलेज याद होना चाहिए, बेसिक कंसेप्ट याद होना चाहिए, उसके बाद आप लोग इजीली पूरे क्वेश्चंस एग्जाम में अटेम्प्ट कर सकते हो। और बाकी हम लोग सीरीज के थ्रू पूरा पेपर का एनालिसिस करेंगे ही, पूरा पेपर तीन साल का पेपर का एनालिसिस कर रहे हैं चैप्टर वाइज, तो इससे डेफिनेटली आपको फायदा होने वाला है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर अपना कितना था, थर्ड था। आइए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये क्वेश्चन नंबर फोर है, ये भी कोलिजन से है। तो आप लोग देख सकते हो कि कोलिजन एक खास रोल प्ले कर रहा है, मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस, अ, कोलिजन से आ रहे हैं, ठीक है। तो that means आपको सेंटर ऑफ मास का टॉपिक अच्छे से रिवाइज करना होगा, ठीक है, मतलब कंसेप्चुअल टॉपिक, ठीक है। देखो तो इसमें क्या बोला है कि a moving block having mass M, कोई ब्लॉक है जिसकी मास एम है, वो मूव कर रहा है, घूम रहा है, मतलब चल रहा है।
और वो क्या किया, कोलाइड हो, कोलाइड हुआ, collides with another stationary block, मतलब दूसरे एक ब्लॉक है जो चल रहा है, सामने एक दूसरा ब्लॉक स्टेशनरी रखा हुआ है तो उससे कोलाइड हुआ। अब कोलिजन के बाद बोला है कि lighter blocks comes to rest, मतलब छोटी वाली जो ब्लॉक घूमकर उससे कोलाइड हुआ तो वो कोलिजन के बाद क्या आ गया, रेस्ट में आ गया। कोलिजन के बाद कहाँ आ गया, रेस्ट में आ गया। तो जैसे ही कोलिजन के बाद रेस्ट में आया, उसके बाद बोला है आफ्टर कोलिजन, मतलब कोलिजन के बाद रेस्ट में आ गया। उसके बाद बोला है when the initial velocity of the lighter block is v, उन्होंने बोला कि इनिशियल वेलोसिटी क्या मान के चलना है, लाइटर वो लाइटर जो ब्लॉक था उसका इनिशियल वेलोसिटी भी मानना है, तो ई की वैल्यू बताना है। ई की वैल्यू मतलब क्या बताना है, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, E is equal to, E को हम लोग क्या बोलते हैं, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन बात करते हैं, ठीक है। तो इसको देखो, तो सबसे पहले जैसे कोलिजन होता है तो मुझे कोलिजन के बाद वेलोसिटी वगैरह फाइंड करना पड़ेगा कि बड़ी वाले ब्लॉक का कितना स्पीड हुआ, उसके बाद हम लोग बात करेंगे। तो देखो जब कभी भी कोलिजन होता है तो वहाँ पर हॉरिजॉन्टल में सिस्टम पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो वहाँ पर हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, सबको पता होगा मोमेंटम कंजर्वेशन। कौन सा प्रिंसिपल, मोमेंटम कंजर्वेशन। और बताओ जैसे ही हम लोग मोमेंटम कंजर्वेशन करेंगे तो क्या होगा बताओ, तो इनिशियल मोमेंटम, मान लो कि इनिशियल छोटा वाला मास है उसका स्पीड u है, ठीक है, और बड़ा वाला मास इनिशियली कितना था, रेस्ट में था, मतलब जीरो, मतलब जीरो, ठीक है। कोलिजन हो गया। अब कोलिजन के बाद क्या बोला है, छोटा वाला मास वो क्या था, रेस्ट में आ गया, रुक गया, और बड़ा वाला मास के पास जो वेलोसिटी बना होगा वो मुझे नहीं पता, तो उसको मैं we dash बोल दिया, बोल दिया कि नहीं बोल दिया। तो यहाँ से यदि मैं बोलूँ we dash की वैल्यू बताना, तो we dash की वैल्यू क्या आ जाएगा, M V upon four M, मतलब जो नया we dash बनेगा तो उसकी we dash की जो वैल्यू आएगा क्या आएगा, वी बाई फोर, यही तो आएगा। देखो we dash की वैल्यू क्या आएगा, वी बाई फोर ही तो आएगा। कोलिजन के बाद जो बड़ी वाली, देखो इसको मैं डायग्राम बना रहा हूँ, जैसे देखो ये एक मास एक ब्लॉक है एम जो you speed से जा रहा है, ठीक है, और यहाँ पर एक फोर एम मास है वो रेस्ट में रखा हुआ है, किस में रखा हुआ है, रेस्ट में रखा हुआ है, ठीक है। कोलिजन हुआ, कोलिजन के बाद क्या हुआ कि बड़ा वाला क्या हुआ, छोटा वाला रुक गया, मतलब एम जो मास का है वो रेस्ट में आ गया, और ये कहाँ चला गया, ये इसके पास वेलोसिटी आ गया। कितना वेलोसिटी आ गया कोलिजन के बाद, कितना वेलोसिटी आ गया, वी बाई फोर, ये वी से मूव कर रहा था इनिशियली we से, तो इसका स्पीड कितना हो गया, वी बाई फोर। अब मुझे क्या बताना है, कोएफिशिएंट ऑफ ई की वैल्यू बताना है। अब हमको क्या फाइंड करना है, we have to find the value of E. तो अब हम लोग ई की वैल्यू बताना है। तो ई की वैल्यू क्या होता है बताओ, किसी को पता है? तो देखो ई की वैल्यू की यदि मैं बात करूं तो ई की वैल्यू का जो भी एक्सप्रेशन होता है हम लोग लिखते कैसे लिखते हैं, इन टर्म्स ऑफ सेपरेशन और इन टर्म्स ऑफ अप्रोच। क्या लिखते हैं, ई का जो वैल्यू होता है हम लोग सेपरेशन और अप्रोच। देखो सेपरेशन और अप्रोच की यदि मैं बात करूं तो देखो ई, ई को कैसे डिफाइन किया गया है, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन लिखो, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, ठीक है, अपॉन वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, यही होगा, ठीक है। अब देखो सेपरेशन का जो हम लोग पार्ट कंसीडर करते हैं कोलिजन के बाद, तो कोलिजन के बाद दोनों जो मासेस हैं कितना स्पीड से अलग-अलग जा रहे हैं। ये जो कोलिजन के बाद एक एम है और एक फोर एम है, तो आफ्टर कोलिजन ये दोनों कितना मास से दूर जा रहे हैं बताओ, कितना, सॉरी कितना स्पीड से दूर जा रहे हैं। तो ये तो रुक गया और ये we by four से, तो दोनों का अलग होने का स्पीड क्या है, we by four ही से तो अलग हो रहे हैं। तो हम लोग ऊपर क्या लिख देंगे, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन क्या आ जाएगा, we by four, ठीक है। अब देखो कोलिजन से पहले दोनों का अप्रोच होने का क्या है, इसमें अप्रोच होने का स्पीड क्या है, मतलब ये रेस्ट में है और ये चल रहा है, तो दोनों ये इसके पास कितना स्पीड से जा रहा है, we speed से जा रहा है। तो हम लोग वेलोसिटी ऑफ अप्रोच में क्या लिखेंगे, we by four. तो यहाँ से यदि मैं लिखूंगा तो केवल वन बाई फोर आएगा और वन बाई फोर का मतलब जीरो पॉइंट टू फाइव, और यही मेरा ई की वैल्यू आएगा, और ई की वैल्यू क्या है, ये बी ऑप्शन। समझ में आया? तो देखो इस केस ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंसेप्चुअल बोल सकते हैं, वैसे कंसेप्चुअल मतलब कंसेप्चुअल तो हर एक सवाल होता है, लेकिन इसमें तुमको ई सोचना पड़ेगा, ई का मतलब क्या है, तो ई को बताना पड़ेगा। तो ई क्या होता है बताओ, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन। सेपरेशन मतलब क्या, वो कोलिजन के बाद वो कितना स्पीड से दोनों अलग-अलग, मतलब अलग-अलग सेपरेट हो रहे हैं, कितने स्पीड से अलग-अलग हो रहे हैं, ठीक है। और अप्रोच का मतलब कोलिजन से पहले, इसको हम लोग ऊपर वाला लिखते हैं कोलिजन के बाद और नीचे वाला लिखते हैं कोलिजन से पहले, मतलब वो कोलिजन से पहले कितना स्पीड से अप्रोच कर रहे थे। तो बताओ ये रुका हुआ है तो ये वी से जा रहा है, तो, तो अप्रोच कितना स्पीड से हुआ, वी से, तो नीचे वी लिख दिया। और ये कोलिजन के बाद कितना से अलग हो रहे हैं, we by four से, तो we by four, दोनों का रेशियो ही क्या बोलता है, ई, और ई को हम लोग क्या बोलते हैं, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, और ई को हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा, zero point two five. It is your correct answer. तो यहाँ से हम लोग ऑप्शन को टिक कर लेंगे ये। तो अभी तक इस सीरीज में, इस चैप्टर में हम लोग कितना क्वेश्चन देखे हैं, फोर क्वेश्चन देख लिए, जो नाइनटीन, ट्वेंटी, एटीन, ये एटीन का है, ये इसमें लिख लेना, ये कब आया था, neet 2018, ठीक है। तो देख सकते हो सवाल मतलब क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, मतलब अगर आप बेसिक से चलते हो कंसेप्ट वाइज, बेसिक वाइज, तो उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। मतलब आप देख सकते हो मैं इतना क्वेश्चन करवा चुका हूँ अभी तक, तो आप देख सकते हो कि मतलब वैसा कुछ है नहीं, मतलब जस्ट यदि हम लोग थोड़ा सा बेसिक पे ज़्यादा फोकस करें तो बस ईजी है, हम लोग कर ले जाएंगे पूरे क्वेश्चन।
तो
ये है अपना इस टॉपिक का नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन नंबर क्या है,
फिफ्थ।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। तो इसमें हम लोग बेसिकली देखेंगे ये वर्क डन, देखते हैं क्या पूछा हुआ है, उसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग देखते हैं। A force F on a particle, a force F किसी पार्टिकल पे, यहाँ पे लिखना ए फोर्स एफ एक्टिंग, देखो किसी पार्टिकल पे एफ फोर्स एक्ट कर रहा है, ठीक है, और उसके कारण वो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, ठीक है, कैसे मूव कर रहा है, स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, ठीक है, और varies with displacement D as shown in the figure, मतलब पार्टिकल का जो डिस्प्लेसमेंट फोर्स के साथ वो वेरी कर रहा है, कैसे वेरी कर रहा है वो इसमें दिखाया गया है, वो इसमें दिखाया गया है, क्या किया गया है वो इसमें दिखाया गया है, ठीक है, ओके, ये, ये इसमें दिखाया गया है, ठीक है। तो इसमें बोला है कि the work done on the particle, उस पार्टिकल पे कितना वर्क होगा, जो फोर्स लग रहा है तो फोर्स के कारण यदि किसी भी ऑब्जेक्ट में डिस्प्लेसमेंट आता है तो वर्क डन होगा, तो उस फोर्स के कारण जो पार्टिकल पे वर्क डन होगा कितना होगा, कब तक, जब उसका डिस्प्लेसमेंट 12 मीटर होता है तो, तो 12 मीटर तक उस पार्टिकल पे डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, यही आपका आंसर बताना है, ठीक है। तो देखो जैसे हम लोग बात किए थे कि यहाँ पे जो फोर्स हम लोगों को ग्राफिकल एनालिसिस का बात किया है, देखो अगर ध्यान से देखोगे तो फोर्स और डी, ये तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ है, तो वर्क डन यदि इसमें पूछा तो इससे भी इजी कुछ नहीं हो सकता है, इससे इजी कुछ नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ दिया हो, जब कभी भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ दिया हो और उस केस में यदि पूछ दे कि सर आप वर्क डन बताओ, क्या बताओ, वर्क डन बताओ, तो उससे सिंपल कुछ नहीं, क्योंकि उसका एरिया हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे, जहाँ से जहाँ तक बोला है एरिया कैलकुलेट कर लेंगे। तो बस बेसिकली मुझे ये ट्रेपीजियम जो बना है इसका एरिया ही तो कैलकुलेट करना है। तो area of the work done क्या दे देगा बताओ, वर्क डन से मुझे क्या पता चलेगा, उस एरिया ऑफ ट्रेपीजियम यदि हम लोग निकाल लें, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, वो ट्रेपीजियम कितना है, ए सी, ए सी कैसे बोले, B A C D, B A C D, उस ट्रेपीजियम को क्या बोल रहे हैं, बी ए सी डी, मतलब उस ट्रेपीजियम का एरिया निकालना है, और ट्रेपीजियम का एरिया निकालना सबको पता होता है, one by two into sum of parallel sides, sum of parallel sides और इनटू एच, एच क्या होता है, दोनों के बीच की दूरी, डिस्टेंस बिटवीन देम। तो देखो वन बाई टू, तो वन बाई टू देखो वन बाई टू लिख देते हैं, सम ऑफ पैरेलल साइड्स, तो पैरेलल साइड देखो ये ट्रेपीजियम है तो पैरेलल साइड का सम कितना है, देखो ये ऊपर कितना है, ये फोर, ये तो फोर ही है, और ये, ये पैरेलल साइड से के यहाँ से यहाँ तक है थ्री से ट्वेल्व, तो ये यहाँ से यहाँ तक लेकर देखेंगे तो कितना दूरी है, नाइन, यही तो है, यहाँ से यहाँ तक थ्री है और ट्वेल्व है, तो ये बीच का नाइन ही तो हुआ। तो पैरेलल साइड्स में क्या हो जाएगा, सम ऑफ पैरेलल साइड्स मतलब three plus sorry four plus nine, और एच, एच क्या है, दोनों के बीच की दूरी, मतलब इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितना है, 2। तो हम क्या करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे और ये 2 2 चला जाएगा, तो फाइनली कितना आ जाएगा, 13 जूल आएगा। तो वर्क डन जो आएगा इसमें कितना आएगा, 13 जूल आएगा। ठीक है, ऑप्शन था दिया हुआ था, लेकिन ठीक है ऑप्शन भूल गए, कोई बात नहीं। इसका जो आंसर कितना है, 13 जूल आएगा। अपन को कंसेप्ट स्ट्रांग होना चाहिए, कंसेप्ट। तो देखो यहाँ से मैं बात करता हूँ, यदि कांस्टेंट फोर्स हो तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट से वर्क निकलता है। यदि कांस्टेंट फोर्स हो तो वर्क कैसे कैलकुलेट होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस से। और यदि वेरिएबल फोर्स हो तो एक क्वेश्चन हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन किए थे, वर्क डन इंटीग्रेशन से निकलता है, जिसके अलोंग फोर्स वेरी करता है उसी के अलोंग इंटीग्रेशन होता है और उसी के अलोंग डिस्प्लेसमेंट भी होता है। ठीक है, तो जब कांस्टेंट फोर्स हो तो force dot D S, F dot D S, work done का पहला तरीका। सेकंड फॉर्म क्या हो सकता है, जब मेरे पास जब फोर्स दिया हुआ हो, वो फोर्स यदि जब वेरिएबल बन जाए तो वो फोर्स जब वेरिएबल बनेगा तो वहां पर हम लोग वर्क कैलकुलेशन की बात करेंगे, तो वहां पर integration technique, by using the technique of integration. And the third one, third में क्या होता है कि ग्राफिकल एनालिसिस से, ग्राफिकल अप्रोच से वर्क कैलकुलेट करना होता है। किस अप्रोच से, ग्राफिकल अप्रोच से। तो ग्राफिकल अप्रोच से क्या होता है, जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एक ग्राफ दिया हो तो सिंपल उसका एरिया कैलकुलेट कर लेंगे तो वर्क आ जाएगा। तो यही इसमें पूछा था। ठीक है, अगर किसी को ट्रेपेजियम में अगर एरिया निकालना में प्रॉब्लम हो तो उसको कोई बहुत प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इस रेक्टेंगल का एरिया निकाल लो। तो देखो ये क्या है, फोर फोर इंटू टू, इतना एरिया हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ठीक है 8। ठीक है, अब ये ट्रायंगल का एरिया निकाल लो, तो ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे तो क्या आ जाएगा बताओ, वन बाई टू इंटू ये कितना है 5 और हाइट कितना है 2। तो देखो आ गया, यहाँ से भी 13 आ गया, तो 13 जो यहाँ से भी आ रहा है। समझ में आया कि नहीं है बताओ, आ जाना चाहिए समझ में। ये ट्रेपीजियम का डायरेक्ट फार्मूला से ये आ गया तुम्हारा ये। और यदि किसी को ट्रेपीजियम के एरिया भी नहीं याद हो तो उसके बाद भी कॉमन सेंस, सर ये रेक्टेंगल का अलग निकाल लेंगे और ये ट्रायंगल का अलग से निकाल के दोनों को ऐड कर लेंगे, वही मेरा नेट एरिया आ जाएगा और वही क्या आ जाएगा, नेट वर्क डन आएगा। तो मैंने जहाँ तक देखा कि लास्ट के जो 3 इयर्स थे उनमें से इतने ही सवाल मतलब पूछे गए थे, इतने ही क्वेश्चंस थे कोलिजन से रिलेटेड या फिर work power energy से रिलेटेड। ठीक है, तो अब हम लोग चैप्टर नंबर 5 से रिलेटेड देखेंगे। तो बेसिकली आप बस इस pyqs pyq इस सीरीज को आप अच्छे से देखिए, रेगुलर देखिए, नोट्स बनाइए, तो इससे आपको डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा। और वो बेनिफिट इतना होगा कि आपको उसको पता कब चलेगा, एग्जाम के बाद चलेगा। ठीक है, तो क्या करना, अच्छे से नोट्स बनाना है, अच्छे से सारे कंसेप्ट को देखना है, सारे क्वेश्चंस को देखना है, सारे क्वेश्चन को बार बार रिवाइज करना है। तो आपको जब लास्ट एग्जाम होगा सितंबर में, जो भी अगस्त में हो, तो ठीक है, उस समय आप लोगों को बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो यही बोलेंगे कि ये जो pyq सीरीज है इसमें हम लोग पूरे के पूरे फिजिक्स के चैप्टर को कवर करेंगे, पूरे फिजिक्स का चैप्टर को कवर करेंगे। तो अभी तक हम लोग फोर्थ चैप्टर तक पहुंचे हैं और ये आज कंप्लीट हो रहा है। अब हम लोग अगली क्लास में अगली चैप्टर के साथ शुरू होंगे, ठीक है। तब तक आप लोग इतने जो जितने भी पिछले के सारे क्वेश्चन हो चुके हैं सबको बार बार देखिए, बार बार रिवाइज कीजिए, ताकि आप लोगों को एक पेपर पैटर्न, एक रिसेंट ईयर्स का जो भी पेपर पैटर्न है, लेवल ऑफ क्वेश्चंस, किस सब्जेक्ट किस टॉपिक से कितना क्वेश्चन, इसका पता तो चले, उसके करस्पॉन्डिंग हम लोग अपने तैयारी को क्या कर सकते हैं, बूस्टअप कर सकते हैं। तो ठीक है, अगले चैप्टर में हम लोग शुरू करते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, और फिर हम लोग अपना pyq सीरीज को इसी तरह आगे बढ़ाते हैं। आप अच्छे से इस pyq सीरीज का प्रॉपर नोट्स बनाइए, प्रॉपर रिवाइज करिए, तो आपको उससे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है।